हेलो एवरीवन, मैं Nitesh Pandey, dream doctor MBBS counsellor, और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे West Bengal के रिगार्डिंग, क्योंकि अभी बहुत टाइम से क्वेश्चन से ही आ रहे थे कि West Bengal में 321 सीट्स खाली हैं और अभी तक कोई अपडेट नहीं आया है, कैसे क्या होगा क्या नहीं होगा। तो अभी आपको हम बताना चाहेंगे इस वीडियो में कि West Bengal के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुका है नोटिस, नोटिफिकेशन आ चुका है। दो तारीख से यानी कि आज से लेकर के कल तक के लिए registration ओपन हो रहा है, जिसमें कि टाइमिंग आपकी दो बजे से लेकर के आपकी आ, कल के डेट में आ, तीन तारीख तक मिडनाइट तक आपका registration रहेगा। इस registration का जो अमाउंट है वो 2000 से लेके 2500 के बीच में registration अमाउंट है, जो कि आप ऑनलाइन ही पे कीजिएगा। और तीन तारीख को लास्ट टाइम है बारह बजे तक। तो जो भी बच्चे अभी तक जिन्होंने registration नहीं किया है वो इस स्पेशल राउंड में registration कर सकते हैं। और ऐसा नहीं है कि ये ओल्ड registration वालों के लिए ही है, नहीं, यहाँ पे आप न्यू registration भी कर सकते हैं। जिन बच्चों ने अभी तक registration नहीं किया है वो भी registration कर सकते हैं यहाँ पर। और उसके बाद registration के बाद चार तारीख को आपको एनआरएस जाना है। एनआरएस जा करके वहाँ पे आपका वेरिफिकेशन होगा, वहाँ पे आपके जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है वो वेरीफाई किए जाएंगे, जो कि ऑफलाइन वेरीफाई होगा। और ये आपको कराना बहुत ज़रूरी है। अगर आप ये वेरिफिकेशन नहीं कराते हैं तो आपके फॉर्म में पार्टिसिपेट करने का कोई भी फ़ायदा नहीं होने वाला है। और ये जो वेरिफिकेशन का टाइमिंग है ग्यारह बजे से लेकर के रात के छः बजे तक या चार बजे तक, समथिंग अराउंड चार या छः बजे तक आपका वेरिफिकेशन होगा। उसके बाद फिर बात करेंगे हम चॉइस फिलिंग की। तो चॉइस फिलिंग का जो टाइमिंग है वो आठ तारीख को, आठ नवंबर को चॉइस फिलिंग होने वाला है, जिसमें कि आपका जो टाइमिंग है चॉइस फिलिंग का वो ग्यारह बजे से लेकर के रात के बारह बजे तक आपको टाइम दिया जाएगा। eleven A M to twelve P M आपको टाइम रहेगा आपको वेरिफिकेशन कराने का, सॉरी चॉइस फिलिंग का। तो चॉइस फिलिंग आप जो है आठ तारीख को कीजिएगा। और चॉइस फिलिंग करने के बाद आपका रिजल्ट की बात करूं मैं तो रिज़ल्ट आपका दस तारीख को शाम के छः बजे तक रिज़ल्ट आपका ऑनलाइन आ जाएगा। और रिज़ल्ट आने के बाद आपको ग्यारह तारीख से लेकर के तेरह तारीख तक आपको जाना है, एनआरएस जाना है, वहाँ पे रिपोर्टिंग करना है। रिपोर्टिंग करने के बाद अपनी फ़ीस की डीडी या चेक जो भी आप लेके जा रहे हैं, डीडी ही डिमांडिंग रहती है वैसे तो, डीडी आपको जो है जमा करना है, अपना जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है वो भी साथ में लेके जाना है। तो ये टोटल इन्फॉर्मेशन है। अभी भी किसी को किसी भी तरह से कोई दिक्कत है तो आप मेरे दिए हुए नंबर पे कॉल कर सकते हैं। जो भी कंफ्यूजन हो, जो भी आपको डिटेल्स चाहिए हो, एडमिशन से रिलेटेड कोई हेल्प चाहिए हो या फॉर्म से रिलेटेड कोई हेल्प चाहिए हो, तो आप हमारे दिए हुए नंबर पे कॉल कर सकते हैं। हमारे काउंसलर और एक्सपर्ट से आप जो है पूरी हेल्प ले सकते हैं। और एडमिशन में किसी भी तरह से कोई भी आप लोगों को हेल्प चाहिए हो तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। अब हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आ, कुछ न्यू अपडेट्स लेके। तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat.